हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम करेंगे Exercise 3.4 का Question number 5। तो Question number 5 क्या है? Which of the following numbers are coprime. यहाँ पे ये हमारे नंबर्स के पेयर दे रखे हैं और हमें फाइंड आउट करना है कि इनमें से कौन से नंबर जो हैं वो को प्राइम हैं। को प्राइम नंबर हमारे क्या होते हैं? ऐसे नंबर्स जिनके पास कॉमन फैक्टर सिर्फ 1 हो, तो वो नंबर्स हमारे क्या होते हैं? को प्राइम होते हैं। तो बेसिकली इस क्वेश्चन में हमें क्या फाइंड आउट करना है, इन दोनों के फैक्टर्स फाइंड आउट करने हैं और फिर उनमें हमें देखना है कि कॉमन फैक्टर्स क्या हैं। तो यहाँ पे स्टार्ट करते हैं सॉल्यूशन ए वाला पार्ट। तो पहले हम फैक्टर्स फाइंड आउट कर लेते हैं 18 के। फैक्टर्स ऑफ 18, तो 18 के फैक्टर्स क्या आएंगे हमारे? 1 आएगा, 1 तो हमेशा सबका फैक्टर होता है। 2 आएगा, 2 नाइन ज़ा एट्टीन, 3 आएगा, 3 सिक्स ज़ा एट्टीन, उसके बाद में 5 नहीं आएगा, 6 आएगा, 6 थ्री ज़ा एट्टीन, उसके बाद में 9 आएगा, 9 टू ज़ा एट्टीन, फिर डायरेक्टली 18 आएगा। फैक्टर्स ऑफ 35, 35 के फैक्टर्स क्या होंगे हमारे? एक तो 1 आएगा, उसके बाद में 5 आएगा, 5 सेवन ज़ा थर्टी फाइव, फिर 7 आएगा, उसके बाद में डायरेक्टली 35 आएगा। तो ये हमारे 35 के फैक्टर्स हैं। अब अगर हम इनमें देखें तो कॉमन फैक्टर हमारे क्या आएंगे? Common factor is equals to 1। अब यहाँ पे सिर्फ कॉमन फैक्टर क्या है? 1 है, तो इसका मतलब ये नंबर्स हमारे क्या हैं? को प्राइम है। इसके आगे हम टिक कर देंगे। अब हम बी वाला पार्ट देख लेते हैं। यहाँ पर देखो क्या दे रखा है, 15 एंड 37। अब यहाँ पे एक चीज़ देखो, 37 हमारा क्या है? एक प्राइम नंबर है। अब अगर किसी भी पेयर में एक नंबर हमारा प्राइम हो और दूसरा नंबर कुछ भी हो, बस इसका मल्टीपल नहीं होना चाहिए, मल्टीपल ना हो, उसके अलावा कुछ भी हो, तो वो नंबर हमारे क्या होते हैं? को प्राइम होते हैं। तो यहाँ पे ये दोनों हमारे क्या हो जाएंगे? को प्राइम हो जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे 15 जो है वो हमारा इसका मल्टीपल नहीं है, मल्टीपल हमेशा 37 से ज़्यादा होंगे, तो ये दोनों हमारे को प्राइम हो जाएंगे। अब हम सी वाला पार्ट कर लेते हैं। तो सी वाला पार्ट हमारा क्या है, यहाँ पे देखो 30 है, 415 है। तो पहले हम फैक्टर्स लिख लेते हैं, फैक्टर्स ऑफ 30। तो 30 के फैक्टर क्या आएंगे? पहला फैक्टर होगा 1 2 3 5। अब यहाँ पे देखो 5 हमारा आया, इसके आगे भी फैक्टर्स होंगे, लेकिन यहाँ पे जो दूसरा नंबर दे रखा है इसमें लास्ट में हमारा क्या है? 5 है। इसका मतलब ये नंबर हमारा 5 से डिविजिबल है, तो 5 से अगर ये डिविजिबल है तो 5 इसका क्या होगा? एक फैक्टर होगा। तो यहाँ पे अगर हम देखें फैक्टर्स ऑफ 415, एक तो 1 तो ज़रूर होगा, उसके अलावा 5 भी इसका फैक्टर होगा। तो अब हम देख सकते हैं कि 5 यहाँ पे भी है, 5 यहाँ पे भी है, तो कॉमन फैक्टर में 5 आ गया। और को प्राइम की डेफिनेशन क्या है कि कॉमन फैक्टर सिर्फ वन होना चाहिए। तो यहाँ पे वन तो है लेकिन साथ में फाइव भी है, इसका मतलब ये नंबर्स हमारे को प्राइम नहीं हैं। तो अब यहाँ पे हम डी वाला पार्ट देख लेते हैं। डी वाला पार्ट हमारा क्या दे रखा है, सेवनटीन एंड सिक्सटी एट। अब यहाँ पे सेवनटीन हमारा क्या है, एक प्राइम नंबर है, तो इसके फैक्टर्स क्या होंगे हमारे, फैक्टर्स ऑफ सेवनटीन, एक तो वन होगा और दूसरा सेवनटीन होगा, इसके अलावा कोई फैक्टर नहीं होगा इसका। लेकिन यहाँ पे जो सिक्सटी एट है, अगर हम सेवनटीन का टेबल पढ़ें तो सेवनटीन फोर ज़ा सिक्सटी एट, इसका मतलब ये हुआ कि सेवनटीन जो है वो सिक्सटी एट का फैक्टर हो जाएगा। तो फैक्टर्स ऑफ सिक्सटी एट ये हमारा क्या आएगा, इसमें वन तो होगा और सेवनटीन भी एक हमारा फैक्टर होगा। हमें बाकी भी होंगे इसके फैक्टर, उसको लिखने की ज़रूरत नहीं है। टू भी इसका फैक्टर होगा तो हमें उसको ज़रूरत नहीं, क्योंकि यहाँ पे हम देख सकते हैं कि सेवनटीन यहाँ पे भी है और सेवनटीन हमें यहाँ पे भी मिल गया। तो यहाँ से हम ये चीज़ देख सकते हैं कि ये नंबर हमारे को प्राइम नहीं होंगे, तो यहाँ पे हम क्रॉस लगा देंगे। अब हम ई वाला पार्ट देख लेते हैं। ई वाले पार्ट में हमें क्या दे रखा है, टू हंड्रेड सिक्सटीन एंड two hundred fifteen. अब यहाँ पे देखो, तो हम पहले क्या करते हैं, फैक्टर्स ऑफ 215, 215 के हम फैक्टर्स पहले फाइंड आउट कर लेते हैं। तो इसके फैक्टर्स को फाइंड आउट करने का आसान तरीका क्या है, हम इसका प्राइम फैक्टराइजेशन फाइंड आउट कर लेते हैं। तो ये हमारा क्या आएगा, यहाँ पे देखो लास्ट में हमारा फाइव है, तो ये टू से तो डिविजिबल होगा नहीं। अब यहाँ पे इसके डिजिट्स का अगर हम सम देखें तो टू प्लस वन थ्री हो जाएगा, थ्री प्लस फाइव एट हो जाएगा। डिजिट्स का सम थ्री से डिविजिबल नहीं, तो ये नंबर भी थ्री से डिविजिबल नहीं होगा, तो ये फाइव से डिविजिबल होगा। तो यहाँ पे देखो फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी और यहाँ पे वन बचेगा, वन इसके पास जाएगा, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन। अब यहाँ पे फोर्टी थ्री हमारा क्या है, एक प्राइम नंबर है, तो इसके पास तो ये क्या जाएगा डायरेक्टली फोर्टी थ्री से, फोर्टी थ्री वन ज़ा फोर्टी थ्री। अब यहाँ पे जो इसके फैक्टर्स आएंगे वो क्या आएंगे, वन आएगा एक तो, दूसरा हमारा फाइव आएगा इससे ग्रेटर, उसके बाद में फोर्टी थ्री आएगा, उसके बाद में टू हंड्रेड फिफ्टीन आएगा। अब एक चीज़ देखो, फैक्टर्स हमारे क्या होते हैं, ऐसे नंबर्स होते हैं जिनके टेबल में ये नंबर आ जाए तो वो नंबर हमारे क्या होंगे, इसके फैक्टर होंगे। अब अगर हम 216 की बात करें तो 5 का अगर हम टेबल पढ़ें तो 5 के टेबल में कभी भी 216 नहीं आएगा, क्योंकि 216 हमारा 5 से डिविजिबल नहीं है, तो इसका मतलब 216 का 5 फैक्टर नहीं हो सकता। और अगर हम 43 का टेबल पढ़ें, 43 के टेबल में भी 216 नहीं आएगा, तो इसका मतलब ये भी हमारा इसका फैक्टर नहीं हो सकता। और इसको हम इस तरह से डिवाइड करके भी देख सकते हैं कि ये पूरी तरीके से डिवाइड होता है कि नहीं होता है। 43 टू हंड्रेड सिक्सटीन। तो यहाँ पे देखो फोर्टी थ्री फाइव ज़ा डायरेक्टली करेंगे हम, तो यहाँ पे क्या आएगा, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फिफ्टीन का फाइव वन बचेगा, फाइव फोर ज़ा twenty, twenty plus one twenty one, तो यहाँ पे ट्वेंटी वन आएगा और रिमाइंडर वन आ गया। रिमाइंडर हमारा ज़ीरो नहीं आया, इसका मतलब फोर्टी थ्री जो है वो हमारा टू हंड्रेड सिक्सटीन का फैक्टर नहीं होगा, तो फोर्टी थ्री जो है वो हमारा फैक्टर नहीं होगा। टू हंड्रेड फिफ्टीन भी जो है टू हंड्रेड सिक्सटीन का फैक्टर नहीं होगा। इसका मतलब ये हुआ कि ये जो है वो हमारे टू हंड्रेड सिक्सटीन के फैक्टर नहीं होंगे। तो इसका मतलब कॉमन फैक्टर जो है वो हमारा क्या होगा, सिर्फ वन होगा। तो यही हमारी को प्राइम की डेफिनेशन है कि कॉमन फैक्टर सिर्फ वन आना चाहिए। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि ये हमारे को प्राइम होंगे। अब यहाँ पे एफ वाला पार्ट देख लेते हैं। तो एफ वाला पार्ट क्या दे रखा है, एट्टी वन एंड सिक्सटीन। अब एट्टी वन को अगर हम लिखें, एफ वाला पार्ट है, एट्टी वन के फैक्टर्स पहले लिख लेते हैं, फैक्टर्स ऑफ एट्टी वन। तो एट्टी वन के फैक्टर्स क्या क्या होंगे, एक तो वन होगा, यहाँ पे लास्ट में हमारा zero two four six eight नहीं है तो इसका मतलब टू इसका फैक्टर नहीं होगा। फिर क्या होगा हमारा, एट प्लस वन नाइन हो जाएगा, नाइन हमारा थ्री से डिविजिबल है तो ये नंबर भी थ्री से डिविजिबल होगा, तो थ्री इसका फैक्टर होगा। उसके बाद में फोर फाइव सिक्स सेवन eight नहीं होगा, फिर नाइन इसका फैक्टर होगा, नाइन के टेबल में ये आएगा नाइन नाइन ज़ा एट्टी वन। उसके बाद में हमारा ट्वेंटी सेवन इसका फैक्टर होगा, ट्वेंटी सेवन थ्री ज़ा एट्टी वन। उसके बाद में जो है डायरेक्टली एट्टी वन आएगा। तो ये सारे हमारे इसके फैक्टर हो गए। इस तरह से दूसरा नंबर हमारा क्या दे रखा है, सिक्सटीन दे रखा है, और सिक्सटीन के फैक्टर्स हमारे क्या आएंगे, फैक्टर्स ऑफ सिक्सटीन। एक तो वन आएगा, टू से डिविजिबल है, टू आएगा, टू के बाद फोर आएगा, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, उसके बाद में एट टू ज़ा सिक्सटीन, उसके बाद में सिक्सटीन वन ज़ा सिक्सटीन। अब यहाँ पे हम देख सकते हैं कि कॉमन फैक्टर हमारे क्या आएंगे, common factor is equals to सिर्फ वन आएगा, वन के अलावा कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं है। तो यहाँ पे ये भी हमारा क्या हो गया, को प्राइम नंबर हो गए। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं सी और डी के अलावा बाकी सारे क्या हैं हमारे को प्राइम नंबर्स हैं। क्वेश्चन समाप्त। नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चंस। आज के लिए बस इतना ही।